जार्खंट से एक बड़ी खबर आपको बता दे जहां पर प्रेम प्रकाश के तत्रा ठिकानों पर इडी की चापे मारी की जा रही है बता दे कि जार्खंट बिहार दिल्ली समेथ कई राजियों में ये चापे मारी चल रही है और खरनन गोटाले से जुड़ा ये पूरा मामल दिल्ली और तमिलनाडू में भी प्रेम प्रकाश के ठिकानों पर ये चापे मारी की जा रही है तो खुल मिला के देखा जाए तो प्रेम प्रकाश पर इडी की दविश लगातार बढ़ती जा रही है और इडी को कई आपति जनक दस्ता वेज भी मिले हैं सूत्रों के हवाल इसे यह खबर सामने आ रही है और खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ेंगे अपने सहियोगी पंकश प्रसुन के साथ पंकश यहां पर प्रेम प्रकाश के कई ठिकानों पर छापे मारी चल रही है क्या कुछ है पूरी जानकारी देखिए कुछ वो 17 ठिकाने हैं जिन पर छापे मारी चल रही है पहले खबर यह भी आई थी कि बिहार में जो छापे मारी चल रही है वो सुबोध राय के घर वो भी अवैड खानन से ही कुछ जुड़ा हुआ तार था तो इसलिए तीन और ठिकाने उनके हमने टोटर 20 ठिक प्रेम प्रकास के जहां पर छापे मारी चल रही है फिलहाल यह अवायद खानन से जुड़ो हुआ मामला है और दर्शकों को पता हुआ कि पहले भी प्रेम प्रकास को से एडी पूछताच कर चुकी है और एडी ने अमीत अगरवाल को भी सबन दे कर पुलाया है तो कुल मि प्रेम प्रकास के ऊपर छापे मारी का पहले चापे मारी हुई कई चीजे पकड़ी के उनसे पूछताच हुई फिर यह बीच का जो कैप का दूसरे लोगों से पूछताच कर चल रही थी अवायद खंद साहिव गंच का था वहां सारे सबुती कट्टे किये जा रहे थे और प्रेम प्रकास के खिकानों पर चापे मारी हुई है लेकिन इतना जरूर है कि वो सरकारी दस्तावेश थे तो प्रेम प्रकाश के आया उनके सही होगी है कि नीजी ठीकाने पर सरकारी दस्तावेश कैसे पहुंचे यह जाज का विशह हो सकता है पंकज इस पूरे मामले पर गोडा सांस निशिकान दूबे ने ट्वीट भी किया है लेकिन जो अच्छा पेमारी हुई है वो निश्चित तौर पर भ्रष्टाचार के चलाफ जो अभियां चलता है पूरे देश में उसमें बड़ा पड़ाव है और खास करके जार्खन की बा सब्सक्राइब लगवाग लगवाग देखने वाली बात होगी कि किस तरीके से अब इडी की कारवाई आगे चलती है काम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो आपको बता दे कि प्रिम प्रकाश के 17 ठिकानों पर रेट चल रही है और अगर बिहार को भी जोड़ ले तो यहां पर कुल 20 ठिकानों पर यह चापे मारी चल रही है इडी की टीम खरनन को टाले से को लेकर यह चाप